नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Apni Class पर। दोस्तों, भारत के सभी बोर्डों के कक्षा दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए बहुत ही बड़ी खबर निकल कर आ रही है। दोस्तों, खबर यह है कि कक्षा दसवीं और बारहवीं के पेपर लॉकडाउन के दस दिन बाद फिर से करवाए जाएंगे। दोस्तों, इससे पहले शिक्षा मंत्री Manish Sisodia ने मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल को यह सुझाव दिया था कि कक्षा दसवीं और बारहवीं के पेपर अब नहीं करवाने चाहिए, क्योंकि इससे विद्यार्थी कोरोना वायरस के संक्रमण के खतरे में पड़ जाएंगे। लेकिन अभी-अभी भारत के शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल जी ने Manish Sisodia जी के सुझाव को रद्द करके यह बताया है कि बची परीक्षाएं लॉकडाउन के 10 दिन बाद दोबारा शुरू होंगी। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, अखबार की न्यूज़ में लिखा हुआ है दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएं रद्द नहीं होंगी। तो दोस्तों, यहाँ पे साफ-साफ बता दिया है कि दसवीं और बारहवीं के जो पेपर रह रहे थे वो लॉकडाउन के बाद करवाए जाएंगे, वो रद्द नहीं होंगे। तो दोस्तों, यहाँ पे परीक्षाएं रद्द क्यों नहीं हो पा रही है, आपको सब कुछ बताऊंगा। दोस्तों, पूरी खबर पढ़ते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, लिखा हुआ है केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने एक बार फिर साफ किया है कि दसवीं व बारहवीं की शेष परीक्षाएं रद्द नहीं होगी। तो दोस्तों, इसी हिसाब से भारत के सभी बोर्ड भी यही फैसला लेंगे कि दसवीं व बारहवीं के पेपर कैंसिल नहीं होंगे, उनके पेपर लॉकडाउन के बाद फिर से करवाए जाएंगे, क्योंकि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड भारत का सबसे बड़ा बोर्ड है और जब ये कोई डिसीजन लेता है तो भारत के सभी बोर्डों को यह फैसला लेना पड़ता है। दोस्तों, आगे लिखा हुआ है ना ही उनके आयोजन को लेकर कोई बदलाव किया गया है। दोस्तों, अब ये पता लगाते हैं कि ये परीक्षाएं रद्द क्यों नहीं कर रहे हैं, क्योंकि रमेश पोखरियाल जो कि भारत के शिक्षा मंत्री हैं, उन्होंने बताया है कि यदि दसवीं के विद्यार्थियों को बिना परीक्षा ही पास करके अगली कक्षा में भेज दिया जाए या बारहवीं के विद्यार्थियों को पास करके सीधा अगली कक्षा में भेज दिया यानी कॉलेज में भेज दिया जाए तो उनको दिक्कत होगी। जैसे ग्यारहवीं कक्षा में एडमिशन लेने में और कॉलेज में एडमिशन लेने में दिक्कत होगी, क्योंकि एडमिशन होता है वो पिछली कक्षा में कितने परसेंटेज आए हैं उसके आधार पर होता है। यदि दसवीं की मार्कशीट पर परसेंटेज नहीं लिखे होंगे तो ग्यारहवीं में एडमिशन नहीं होगा, और बारहवीं के जो रिजल्ट है उसमें यहाँ, यहाँ पे यदि परसेंटेज नहीं लिखे होंगे तो कॉलेज में एडमिशन नहीं होगा। तो जो एडमिशन होता है वो परसेंटेज के आधार पर होता है, इसलिए दसवीं के पेपर और बारहवीं के पेपर करवाना बहुत जरूरी है। तो दोस्तों, आगे लिखा हुआ है बोर्ड ने साफ कर दिया है कि लॉकडाउन समाप्त होने पर और स्थिति सामान्य होते ही मुख्य विषयों की परीक्षा होगी। तो दोस्तों, कहने का मतलब यह है कि बोर्ड ने साफ कर दिया है कि दसवीं और बारहवीं के पेपर होंगे, साथ ही लॉकडाउन खत्म होते ही आपकी परीक्षाएं शुरू हो जाएगी। लेकिन बोर्ड ने आश्वासन देते हुए कहा है कि दसवीं और बारहवीं के जो पेपर रह रहे हैं वो सारे के सारे पेपर नहीं होंगे, केवल मुख्य विषयों के पेपर होंगे। दोस्तों, आपको बताऊंगा कि आपके कौन-कौन से विषयों के पेपर होंगे, आपको लास्ट में बताऊंगा। आगे लिखा हुआ है दरअसल बोर्ड परीक्षाओं को लेकर लगातार अटकलें लगाई जा रही है, यानी कि लगातार ये अटकलें लगाई जा रही है कि परीक्षाएं अब नहीं होगी, क्योंकि Manish Sisodia जी जिनका tweet है वो वायरल हो गया था, उसमें लिखा हुआ था कि दसवीं और बारहवीं के पेपर अब नहीं करवाने चाहिए। लेकिन ये तो सुझाव था जो कि भारत के शिक्षा मंत्री जी को दिया गया था, लेकिन अब भारत के शिक्षा मंत्री जी ने साफ कर दिया है कि पेपर होंगे। दोस्तों, आगे लिखा हुआ है, बीते एक दो दिन से यह कयास लगाए जा रहे थे कि बोर्ड ने दसवीं व बारहवीं की परीक्षाओं के बारे में कुछ अलग फैसला किया है। तो दोस्तों, यहाँ पे कुछ भी फैसला अलग नहीं किया है बोर्ड ने। बोर्ड ने यही कहा है कि हम परीक्षाएं लेंगे जैसे ही लॉकडाउन खत्म होगा। दोस्तों, आगे लिखा हुआ है, बोर्ड ने इन कयासों को विराम देते हुए बुधवार को स्पष्ट किया कि लॉकडाउन समाप्त होने पर यह फैसला लिया जाएगा कि शेष परीक्षाएं किस तरह से आयोजित करानी है। तो दोस्तों, बोर्ड ने कहा है कि जैसे ही तीन मई को लॉकडाउन यदि खत्म होता है उसके तुरंत बाद हम बैठक लेंगे, उस बैठक में तय करेंगे कि दसवीं में बारहवीं की नई exam date क्या होनी चाहिए, नए टाइम टेबल क्या होना चाहिए। तो दोस्तों, उसने बोर्ड ने ये बताया है कि परीक्षाएं होंगी, हम अपने फैसले पर डटे हुए हैं कि परीक्षाएं होंगी, आप अपनी तैयारी बरकरार रखिए। आगे लिखा हुआ है, इसके लिए परीक्षार्थियों को 10 दिन पहले सूचना दे दी जाएगी। तो दोस्तों, कहने का मतलब ये है कि बोर्ड ने बताया है कि जैसे विद्यार्थियों की आज परीक्षा है तो दोस्तों विद्यार्थियों को 10 दिन पहले ही उनका नया टाइम टेबल बता दिया जाएगा। तो दोस्तों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा कि आज परीक्षा है तो आपको एक दिन पहले बताया जाए कि हाँ भाई आपका कल पेपर है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। आपको 10 दिन पहले पूरा नया टाइम टेबल बता दिया जाएगा। और दोस्तों, जैसे कि बताया जा रहा है कि 3 मई के लॉकडाउन के बाद 10 दिनों के बाद आपकी परीक्षाएं शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों, जैसे 3 मई को खत्म होता है लॉकडाउन तो उसके 10 दिन बाद यानी कि 13 मई के बाद बाद आपकी जो परीक्षाएं हैं वो मैं मान के चल रहा हूं कि शुरू हो जाएगी, क्योंकि इन्होंने कहा है कि लॉकडाउन के 10 दिन बाद परीक्षाएं शुरू होगी, तो इस हिसाब से 13 मई के बाद बाद आपकी परीक्षाएं शुरू हो जाएगी। तो आपको मैंने दोस्तों exam date भी बता दी है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि वे कौन से मुख्य विषय हैं जिनके पेपर होंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, बोर्ड द्वारा कहा गया है कि बोर्ड दसवीं व बारहवीं के उनतीस विषयों के लिए परीक्षाएं आयोजित कराएगा। तो दोस्तों, कहने का मतलब ये है कि दसवीं और बारहवीं के जो आपके पेपर रह गए थे वे सारे के सारे पेपर नहीं होंगे, केवल उनतीस विषयों के पेपर होंगे। दोस्तों, आगे जो एडवर्टाइज दिया गया है वो देख के आपको तुरंत उनतीस विषय मिल जाएंगे जिनके पेपर होंगे। तो दोस्तों, आप वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो डाउटनट पर होगा अब आपके सभी maths, chemistry, physics, biology doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और उसे सबमिट करो। तुरंत ही तीन सेकंड के अंदर वीडियो सोल्यूशन पाओ। क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ से लेके NEET, IIT, JEE mains, advance के लेवल तक। तो आज ही डाउनलोड करें डाउटनट ऐप।